आज दी वीडियो लेके हैं तो अडिली फॉलो अप क्वेस्टन से फस्ट फॉल था बहुत ज़्यादा थेंकी होना था जिना ने कमेंट कीता से खा कि फॉलो अप क्वेस्टन देवते वीडियो बनाके जरूर देव और मेरी कोशिश नहीं दिये कि हर बार जो भी तुसी कहने लेके हमाँ आज देमान देखते ऐप फॉल अप कोस्टन से वीडियो लेके हैं वीडियो थोड़ी होगी चोटी होगी ज्यादा टेलसे वीडियो कर थे उसके तुर बनाके हो तो अनौट जो थे स्ब्सक्राइब कर देख लंगे आँगे the follow-up questions because follow-up questions normal question जड़ा साथे पार्ट वांदे विच क्वेशन होंदे होदे ना लो काफी different and tough वी होंदे है because they are lengthy vocabulary ना विच टाफ होंदे है सब तो important जड़ी student नो तंग कर दिया कि examiner वाय वाय बहुत पोश्च था सो वाय वाय नो कि मैं sort out करना है आज दी इस वीडियो देवेच समझांगे वीडियो एंड तक जरूर देख्यों और एंड तक जान्दे जान्दे अगर वीडियो चंगी लगी ते देन डॉंट फ्रगेट तो लाइक इट शेर इट एंड सब्सक्राइम है चैनल सो students start करते है आ दोनना देन आलो टोटली डिफरेंट होना है डिफरेंट के में होना पहला हो समझांगे आप हो चीज़ देखांगे नंबर सेकंड दे उत्ते इस पार्ट दे वेच क्वेस्ट दे वेच वोकेबलरी भी डिफिकल्ट हो सक दिया so start कर देया पहला स्टूर अपा देखांगे what is the difference between the part first and the part third you know that तो पार्ट वन दे विच भी क्वेस्ट पुछे जांदे और पार्ट थर्ड दे विच भी क्वेस्ट होन देया but दोनना दे विच डिफरेंस किया that must be important to understand because जदो तुन ये पता कि दोनों पार्ट डिफरेंट के में है ताही तुसी साम सक्दे कि अंसर देने कि में दोनों क्वेस्टन दे विच फर्स अगर मैं गाल करां पार्ट वन दी ते पार्ट वन दे विच साठी को जड़े क्वेस्टन पुछे जांदे या that are personal questions, personal questions मीज़ कि तो आडियां hobbies तो आड़ा hometown ओह questions जिनना दे आंसर तुसी ईजली दे सक देयां और I can say that कि दे आर familiar topics familiar topic means कि ओ topic जड़े तो अनू normal life दे वेच आंदे या तो अनू अनू ज़्यादा पढ़न दी जुरूरत नहीं होंदे because they are associated with their daily life ओ तो अड़ी daily life देना जुड़े होई topic होंदे या यह मैं मैं पहले गाल किती shopping, hobbies, reading, books, listening to music, hometown इस तरहां दे questions so familiar topic होंदे या personal question होंदे या personal question दे do you cook do you like your hometown ज्यादा दर question तो अनू personally पुछे जान दे या तो अड़ेना रेलेटेड होंदे या नमबर थर्ड ते short answers इना questions दे वेच असी answer बहुते lengthy नहीं देने होंदे maximum two to three sentences दे वेच असी answer देना होंदा so easy होंदा ज्यादा tough नहीं होंदा even simple question होंदे करके ज्यादा complex writing और vocabulary और speaking भी यूज़ोते नहीं कर दे नॉर्मली यूज़ कर दे हैं अगर आप आईए part three दे वेच पार्ट दी दे वेच student की होंदा कि तो अन्हों question पुछे जान दे या जेड़ा तो अन्हों topic क्यों कार दे वेच पुछे आ जान दा अपार्ट फ्रॉम दिस कई वरी तो अन्हों topic चेंज भी कर लेया जान दा है तो पार्ट थ्री दे वेच जड़ा number first जड़ी चीज है गिया that is abstract or unfamiliar topics मीज़ कि ओ टॉपिक जड़ी topics तुसी अपने daily life दे वेच regularly देख दे नहीं हैं उना बारे गाल नहीं कर दे हैंगे थोड़ जा तो अड़े daily life तो हटके topic जड़े हूण के वड़े तो एची लिए तो अनुपर प्रपेर रहना प्याना कि अब सट्रेक्ट टॉपक की मीन्स किया यह topics तुसी daily life ची यूज नहीं कर दें वह एक particular time तेकर आपा discussion करांगे उस चीज़ दे उत्ते ता फेरी आपाउना दे बारे गालबात कर सकते हैं नंबर सेकेंड इदे विच स्टूडेंट्स की हुंदा lengthy questions हुंदे या questions होगे past दे बारे future दे बारे time intense दा कोई भी हो साथा बाट past and future दे बारे जरूर पुछेया जादा जादा तर तो कि student नूँ इनी detail दे विच नॉलेज कई वरी नहीं हुंदी इस टोपिक ते बेच तो अड़े तो अड़े ओपीनियन्स तो अड़े कोड़ो एक्जांपल नूँ एक्सपेक्ट करना कि तुसी जो भी गाल कह रहे हैं उनु विद्ध एक्जांपल समझावो अपने ओपीनियन्स दबो किसे चीज़ दे उते मैं next example देना ले चीज़ भी करूंगा एक्जांपल दे तो और ते मैं question लिखिया do you think people rely on much on technology in these days sorry मैं तो इते ओन दो बार लिखिया गया do you think people rely much on technology these days so अकर तुसी first part and third part the questions नूँ compare करो तो first part which do you like cooking तो आड़े बारे question सी when do you cook तो आड़े बारे question सी do you like your hometown तो आड़े बारे question सी but part third question आगया about the people people दे बारे पोच्रे आइट मिसकी तो अनूँ तो अड़ा opinion पुछे आ जा रहे तो इदे एक broad answer कि में देना वो सारा कुछ आज दी इस वीडियो दे वीच हुना आपका कर दे हैं so students इस गे main difference difference करने तो बाद मैं हुन दो तैन question लाँगा example दे तो वरते मेरी कोश लिया हुया looking after historic places historical places के लिए अपा उना दी टेक केर करन दे बारे topic हैगा या so question first हैगा how do people in your country feel about protecting historic buildings हुन इते दो चीजहां पुछियां गिया एक ता एक ता है या कि लोग की सोच देया बट लोग का दे बारे की सोच देया एक ते तो अनू तो आंते आन देना पेना कि केस ची दे बारे पुछिया या रहे protecting historic buildings हुन student दी पहली गलती थे की हुन दिया गलती है हुन दिया कि ओ प्रटेक्टिंग वर्ड ते ज्यादा फोकस नहीं कर दा ओ फोकस कर जान दा historic buildings दे बिकास उनू जड़े easy easy word दा जड़े वर्ड वर्ड ओ डेली लाव ची सोन दा ओ वर्ड easily catch कर दा student सो पहली गलती student देही हुन दिया कि ना questions दे विच मेन टॉपिक दे फोकस करें दी बिजा लग लग opinion हो सकते सो फर्स्ट जड़ी चीज आ स्टूटन ते आनना question सामझेना question नहीं सामझे लग गया तो द्वारा पुछ साग देया बट जदों तक question सामझे नहीं लगया कदी answer देनी कोशिच ना करो तो अड़ answer गालता हुगा जहां तो अड़े कोड़ों answer देता नहीं कुछ तरीक के दा हो सकता है तो मैं भी कैसा दा कि to be honest people in my country are really careful about the protection of historic buildings even I would say they are taking responsibility of this this is because अप्रोटेक्टिंग दे बारे जो भी सोच देया हाँ पक्खी जा ना पक्खी ओदा रीजन देना पना मिनू पी क्यों well as I can say that India is a diverse country and it has a rich heritage and culture so there are a number of historical buildings for example red fort so people always want and ask governments to take necessary actions time to time in order to save these buildings so that our future generations could take advantage and learn a lot of things from this they always try they always ask governments they always contribute money so that these buildings are protected for example there is a building in my country there is a monument in my country named Chalya Vala Baag which is built in the memory of those who got retired who was who were killed by the British government during their rule so nowadays people spend their money people always contribute to save this building just because by watching this building by visiting this building they always remember that how rulers of that time killed the innocent peoples so these buildings always teach us humanity that we should not kill anybody we don't have any right to take the life of anyone so that's the that's the reason people always feel that protecting buildings is really very important so that we could learn from the mistakes of the others that we don't have to do these things in future no matter no matter no matter no matter या चाहर होया तो इस करके लोग जड़े मेरे कंट्री दे वेच आ गया बहुत केरफुल है गया बेल्डिंग्स नूँ प्रोटेक्ट करने बारे दे वेच नौट अनली बाउट दा बेल्डिंग्स सेकंड क्वेस्टन लिना डियू थिंक एन एरिया केन बेनिफिट फ्रॉम हाविंग्स एन इंट्रस्टिंग हिस्टारिक प्लेस लोकली इन वट वे और question इना लेन्थी होगे स्टूडन फिलना दा सामझ नहीं होना बाट मैंनू पता कि स्टूडन ने माइंड दे वेच एक वर्ड हिट करना ही करना धैट इस बेनिफिट कि स्टूडन नों लगना बैनिफिट पुच्छे या दूसरा वर्ड होगे माइंड चे हिट करूगा नो регिक होगे फोकस चीट है कि अस weeds benefit होगे नॉर्मली अगाल करल था कि स्थेमां जान दे हैं मेरी लोकाल यहां कि थाया या तोल ईक्व हूं कर पहोँ फोकस होने चाहिए थे एक्जांपल्ट तोर ते मेरी लोकालिटी दे बीच या मेरी शेहर दे एक कोई हिस्टारिक प्लेस है गाम आपना सब्सक्राइब दो डू यू थिंक एन एरिया केन बेनेफिट फ्रॉम हैविंग एन इंट्रस्टिंग हिस्टॉरिक प्लेस लोकली एंड इन वट वे दूसरा उन्हों पुच्छा कि बैनेफिट हाऊगा कि में एस ची दिरते भी फोकस करना पहना पहली दगा ले या कि डू यू थिंक तो अनू तो अड़ा पीनियन पुच्छा जा रहा है यास आई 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 बलीव एट बैनेफिट होगे जा कि में बैनेफिट होगे यह सब्सक्राइब को अपूरस नंचल आई बलीव एट बढ़ा नंचल आई वियुच्छा कि की बैनेफिट होगे for example when tourist is will visit this place definitely they have to they will spend money on the things that they buy over there even they will stay there for longer so in this way people can get benefits by giving their rooms on rents even people can sell the historical or artifacts that can also bring money for them apart from this uh the area will be developed more government will spend a huge amount of money in order to develop that area because in this way they can attract more tourists which will be beneficial for again for the local people as new restaurants will be developed and new jobs or for the local people will be created so new jobs in the local area area developed number two ii touristas no one ii kushka loka apne rooms uran tte deke ek mai kar saka dya so ive eek benefit hai ga ya so is trike this turn man do tine benefit as example leakey sange at tea ki ki benefit o serien hon gay so way on the puché bhi case way dinal benefit oka ma daa sta financial benefits on gay teakha development ho gui arid which employment increase ho gui because local local jaubs miln nga houtte jadho koi nami चीज बनुगी, so restaurant बगरा बनने तो आपिसली जॉब सानु मिल लिया है गया, so मैं एक और फिर दा आंसर देना, हो सा दा आंसर मेरा सेम ना हो भी हुआ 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 है, लिख नहीं है जो वैसे ही बोल रहा है, so do you think an area can benefit from having an interesting place locally, yes I would say a place where a place where a historic place would be allocated will get a number of benefits, first of all the financial benefits are there for example people can sell their things for example artifacts or traditional things, number second many people can give their rooms of the houses on rent to the tourists and they can earn money by this, the most important benefit is that the government will spend a huge amount of money to develop that area, so in this way people will feel happy, the infrastructure of that area will be well developed, apart from this unemployment opportunities will be more for the local people because new restaurants, new apartments and other new things, other new businesses will open there, where local communities, where people from the local community can get a number of benefits in form of jobs, so ए सारे साडे benefits होनगे, so देखो मैं कितना एक question नो तरीके ना समझाया, यह नहीं हैगा कि मैं कल्ला benefits ते फोकस किता, one by one मैं लग लग benefit लगया है और विद गजांपल सुना नो मैं समझाया, question number third, what do you think will happen to historic buildings in future and why, होन question देवेच कि या तुसी historic buildings पड़ूंगे, future पड़ूंगे, जड़े easy word होना ते त्यान दोंगे, but on and all reason भी पुच्चाया भी जो भी तुसी कहना, yes or no, ओदा reason भी देना भी करता होगी, so it means कि again we have to give a lengthy answer, again we have to make the examiner understand what we try to say and why we say that, so for example what do you think will happen to historic buildings in future, future देवेच historic buildings नों की हो सकदा, या तुआ decoding, जे तुसी कहने पी आ कोश होगा, ओदा reason देना, जे कुछ कहूंगे, आ कोश होगा, ओदा भी जिसकी हर चीज़ा reason देना पहना, in my opinion, अधना दा question definitely थोड़ा सोचन वड़ा या, अपना थोड़ा सोच भी सकते हैं, एक आप अपना opinion देना है, So, in my opinion, historic buildings may change in future, even they can get deteriorate, although governments will spend a lot of money to save them because the governments know that these are the heritage and legacy of our country, but still I would say that protecting old buildings for a long time can be a daunting task for the governments, So, I think definitely the beauty of the historical places and their importance may fade in future, let me take an example, there is a castle in my area which was built by a Mughal emperor for almost 15,000 years ago, 1500 years ago, मैं आज एक्जादा या, this is an attractive tourist place, many people come to see this place and they see how the structure of the past were different, although government is investing huge amount of money to save this building, but I have seen that the bricks of the castle are getting out of the walls, even the ceilings of the castle are falling down, so I think in this way, if we talk about the future of the buildings, they can get deteriorated, they can get destroyed, this way we can say that historic buildings will get deteriorated in future, why I believe this, because it is not easy to know, the reason already there, why is it, why is it, why is it, that government in the middle of these things easy to do, even we can't save these buildings from the natural disasters, like increasing temperature, increasing temperature, even as these places are being converted into the tourist places, tourist places which convert, so many tourists visit these places, but along with watching the beauty of these places, they also destroy, contribute to destroy these buildings, so I think increasing tourism will be the another reason, why I believe that these buildings will be deteriorated in future, so my reason we dare, we can deteriorate on the ground, the reason we dare, so we may share length of the answer, I think I will come to the video which will be basic, when you have to answer the follow-up questions, नेक्स्ट एक चीज़ हो देखते हैं स्टूडेंट फाइनली अगेन महोई गाल करना चाहना कि इस तरह निया वीडियो देखना देली मेरे टच्स का यह अपनू गूगल प्ले स्टोर तो जुरूर डाउनलोड कर लो अगर तुसी आई ओस यूज़ कर देख देया थे ओधे आई ऑस यूज़ कर देया ते उधेली क्लास प्लस दी एप नो डाउनलोड करना प्रेणा तो बात तुसे मेरा कोड यूज़ करना के एजभी आई इस कोड यूज़ करके तुसी मेरी अप्लिकेशन नो शैस कर सकते हैं तो इस आप्लिकेशन दे तो अनू रagular वीडियो और